आज साल का पहला दिन है, नए साल की शुरुआत Congress पार्टी ने धमाकेदार की है। Congress ने आज अपने TWITTER हैंडल से एक के बाद एक कई ट्वीट किए और मोदी सरकार पर सवालों की बौछार कर दी। Congress ने अपने तेवरों से साफ कर दिया है कि 2023 BJP सरकार पर काफी भारी रहने वाला है। तो कैसे Congress ने खोला मोदी सरकार के खिलाफ मोर्चा, देखते हैं ये रिपोर्ट। Rahul Gandhi की Bharat Jodo Yatra से BJP बैकफुट पर है, तो वहीं यात्रा ने Congress में एक नया जोश भर दिया है। Congress का काडर फिर से मजबूत हो रहा है, साथ ही साथ सोशल मीडिया पर भी Congress काफी सक्रिय हो गई है। आज साल के पहले दिन Congress ने ट्वीट कर मोदी सरकार को उसके वादे फिर से याद दिलाए और नेशनल मीडिया पर भी तंज कसा। Congress ने लिखा, 2022 के लिए मोदी सरकार का वादा था देश की अर्थव्यवस्था 5 ट्रिलियन हो जाएगी, किसानों की आय दुगनी हो जाएगी, हर परिवार का अपना घर होगा, बुलेट ट्रेन चलने लगेगी। क्या मीडिया को इन वादों पर सवाल नहीं करना चाहिए? मीडिया मोदी सरकार से सवाल क्यों नहीं करता? Congress के ये तेवर बता रहे हैं कि यह साल BJP के लिए मुश्किलों भरा रहने वाला है। इस साल 9 राज्यों के विधानसभा चुनाव हैं और इन चुनावों को लेकर Congress ने अपनी तैयारियों को धार देनी शुरू कर दी है। कल साल के आखिरी दिन राजस्थान के सीएम Ashok Gehlot ने भी मोदी सरकार पर सवाल खड़े किए। Ashok Gehlot ने ट्वीट करके लिखा, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अलग-अलग समय पर 2022 तक किसानों की आय दुगनी करने, हर परिवार को अपना घर देने एवं देश की अर्थव्यवस्था को 5 ट्रिलियन डॉलर की बनाने के वादे किए थे। आज 2022 खत्म हो रहा है, परंतु ये वादे पूरे नहीं हुए। Congress के ये सवाल बता रहे हैं कि आने वाले दिन BJP पर भारी पड़ने वाले हैं। अब जनता को BJP क्या जवाब देती है, इस पर नजर रहेगी। Congress की माने तो मोदी सरकार हर मोर्चे पर फेल रही है। db live ki report.